Welcome back. हम लोग फिर से एक नई जावा की कोडिंग ट्यूटोरियल वीडियो लेके आ चुके हैं। पिछले वीडियो में हम लोग बात किए थे जावा के वेरिएबल के बारे में। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जावा के डेटा टाइप्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। देखिए, जावा के डेटा टाइप समझने से पहले डेटा टाइप की बेसिक डेफिनेशन और मीनिंग हम लोग समझते हैं। तो देखिए, डेटा टाइप क्या होता है? Data type specify which type of data a variable can hold store in it, ठीक है। तो किसी भी वेरिएबल की ये एक टाइप की प्रॉपर्टी होती है। जैसे वेरिएबल की प्रॉपर्टी होती है जो कि बताती है कि उस वेरिएबल के अंदर किस टाइप का डेटा स्टोर हो सकता है, ठीक है। किस टाइप का डेटा वो वेरिएबल स्टोर या फिर अपने अंदर रख सकता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक एग्जांपल मैंने बनाया कि आ, ये है हमारा एक वेरिएबल जिसका नेम है वी आर, ठीक है। अब अगर इस वेरिएबल को इंटीजर टाइप डेटा स्टोर करना होगा तो इसका डेटा टाइप इंट होना चाहिए, ठीक है। देखिए, इंटीजर का शॉर्ट फॉर्म है इंट, ठीक है। डेटा टाइप ऐसा ही आया है, इंटीजर का short form integer type value है तो इसका शॉर्ट फॉर्म इंट लिखेंगे इसका डेटा टाइप के लिए, ठीक है। तो अगर वेरिएबल को इंटीजर वैल्यू स्टोर करना है तो इसका डेटा टाइप इंट होना चाहिए, ठीक है। अब हम यहाँ बात करते हैं अगर वेरिएबल को फ्रैक्शनल वैल्यू स्टोर करना है, ठीक है, फ्रैक्शनल वैल्यू या फिर इनको बोलते हैं फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू, ठीक है। अगर इनको फ्रैक्शनल वैल्यू या फिर फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू स्टोर करना है तो इसका डेटा टाइप क्या होना चाहिए, फ्लोट। अगर वेरिएबल का डेटा टाइप फ्लोट हुआ तो ही ये फ्रैक्शनल वैल्यू को स्टोर करा पाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए वेरिएबल का, वेरिएबल को हम लोग, अगर हमको कोई चाहिए एक वेरिएबल जिसको कैरेक्टर स्टोर करने के लिए हम लोग इस्तेमाल करें, जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग कोई प्रोग्राम बनाते हैं, उसमें यूज़र से येस और नो लेना है लेकिन वाई या फिर एन लेना है, तो हमको एक डेटा टाइप चाहिए जो कि या वाई या फिर एन को स्टोर कराए, Y for yes and N for no, ठीक है। तो हमको कैर उसका डेटा टाइप बनाना होगा उस वेरिएबल का, तब जाके हम एक सिंगल कैरेक्टर उस वेरिएबल के अंदर हम स्टोर करा पाएंगे, ठीक। और अगर मान लीजिए बुलियन वैल्यू ट्रू या फॉल्स स्टोर कराना है तो हम उसको डेटा टाइप रखेंगे बुलियन, ठीक। देखिए, आपको मैं यही बताना चाहता हूँ कि देखिए जब भी हम कोई वेरिएबल बनाते हैं ना तो उसका डेटा टाइप भी उसके साथ ही बताते हैं, ताकि हम जो मेमोरी अपने कंप्यूटर के अंदर रिजर्व कर रहे हैं उस मेमोरी में किस टाइप की वैल्यू हम स्टोर करेंगे ये हमको कंप्यूटर को बताना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तभी कंप्यूटर अपने लाइक एक एवरेज एक्सपेक्टेशन के हिसाब से उतना मेमोरी वो छोड़ देता है, ठीक है। अगर आप कंप्यूटर को बता देंगे कि उस आप आ, जो मेमोरी रिजर्व की है वो इंटीजर के लिए है, तो वो क्या करेगा, इंटीजर के हिसाब से उतना जगह आपको दे देगा, उतना स्पेस दे देगा ताकि आपकी सारी इंटीजर वैल्यू उस जगह पे आ जाए, ठीक है। अगर मान लीजिए आप आप बता देंगे कंप्यूटर को कि आपको कैरेक्टर डेटा टाइप, कैरेक्टर एक वेरिएबल लेना है जिसका डेटा टाइप कैरेक्टर है तो वो कैरेक्टर के हिसाब से उतनी ही स्पेस अपने मेमोरी के अंदर छोड़ेगा, ठीक है। अभी हम लोग समझ एक एक चार्ट बताएँगे आपको जिसके अंदर सारी वैल्यूज़ की साइज़ मैंने लिखी है, जिसकी वजह से आप लोग, जिसकी हेल्प से आप लोग को पता चल जाएगा कि जब भी आप कोई वेरिएबल बनाओगे तो वो वेरिएबल कंप्यूटर के अंदर कितना स्पेस लेगा, ठीक है। तो अभी तो हम लोग समझ गए। अभी देखिए ये चार्ट मैंने यहाँ पे आ, बनाई है, एक मिनट रुक जाइए, दिखाते हैं आपको चार्ट। देखिए यहाँ पे मैंने डेटा टाइप की चार्ट बनाई है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फ्लोट, जब हम कोई फ्लोट वेरिएबल बनाते हैं, वेरिएबल बनाते हैं जिसका डेटा टाइप फ्लोट होता है, तो वो मेमोरी के अंदर चार बाइट लेता है, ठीक है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था ना, एक ब्लॉक, एक ब्लॉक लिया था ना, उस एक ब्लॉक की एक वो होती है, क्या कहते हैं, एक बाइट होती है, वो एक ब्लॉक एक बाइट होता है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए किसी भी डेटा टाइप का, क्या कहते हैं, अगर सॉरी, किसी भी वेरिएबल का डेटा टाइप फ्लोट होगा, किसी भी वेरिएबल का, एक मिनट रुकिए मैं दिखाता हूँ आप लोग को ओपन करके। देखिए इस, इसमें मैंने आप लोग को दिखाया था कि हमारी ये जो एक ब्लॉक है, सिंगल ब्लॉक, ये जो एक सिंगल मेमोरी ब्लॉक है वो एक बाइट की होती है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए मेरा डेटा टाइप है, यहाँ पे मान लीजिए इंट है, अगर इंट है तो इसकी चार बाइट स्पेस रिक्वायर्ड होगी। जैसे ही मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा int V A R one equals to five, जैसे ही मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा int V R one equals to five, तो ये मेरा एक दो तीन चार इतना ब्लॉक ऑफ स्पेस अपने लिए रिजर्व कर लेगा वेरिएबल वी ए आर वन, ठीक है। ये बात समझ में आई आप लोग को? एक और एग्जांपल ले लेते हैं। अगर मान लीजिए मुझे कैरेक्टर टाइप डेटा स्टोर करना है, मान लीजिए ये है मेरा कैरेक्टर टाइप डेटा और इसका साइज़ है वन बाइट, ठीक है, साइज़ है इसका वन बाइट, तो मतलब ये एक बाइट ऑफ स्पेस, मतलब ये एक ब्लॉक मेमोरी में अपने मेमोरी इतना एक ब्लॉक जितना अपने लिए रिजर्व रखेगा या फिर होल्ड करेगा, ठीक है। इसलिए हम जब भी वेरिएबल बनाते हैं तो साथ में उसका डेटा टाइप बता देते हैं, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे एक फ्लो चार्ट है, जैसे देखिए अगर इंटीजर डेटा टाइप है, अगर इंटीजर डेटा टाइप है किसी वेरिएबल का तो वो इंटीजर टाइप वैल्यू स्टोर करेगा। अगर फ्लोट डेटा टाइप है तो वो फ्लोट टाइप की वैल्यू स्टोर करेगा। अगर कैरेक्टर डेटा टाइप है किसी वेरिएबल का तो वो कैरेक्टर स्टोर करेगा, और बुलियन है तो बुलियन वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे हम दिखा देते हैं बेसिक कि कैसे ये हमारा इंसलाइज होता है और कैसे हम लोग इसको राइट करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली देखिए इंटीजर जब वैल्यू हमें स्टोर करना होता है तो हम I N T int short लिखते हैं इंटीजर का, इंट डेटा टाइप के लिए लिखते हैं, और मान लीजिए मेरा वेरिएबल नेम हो गया, ठीक है, वी आर वन, तो इसने मैंने वैल्यू स्टोर कर दी फाइव। अब देखिए ये क्या है, एक फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू। अच्छा एक चीज़ और, फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू के अंदर आखिरी में हम लोग एफ बता लगा देते हैं, ठीक है।
क्यों? क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जितनी भी पॉइंट वाली वैल्यूज़ होती हैं वो डबल वैल्यूज़ होती हैं, ठीक है। डबल भी एक डेटा टाइप है, आप लोग को मैं बाद में पढ़ाऊंगा, अभी आप फ्लोटिंग पे कंसंट्रेट करिए, ठीक। अब यहाँ पे देखिए फ्लोट मैंने लगाया है, क्यों? क्योंकि जो हमारी वैल्यू स्टोर हो रही है वो एक फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू है। फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू उन वैल्यूज़ को बोलते हैं जो पॉइंट वाली वैल्यूज़ होती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए float V A R one, अब V A R, sorry V A R two, ठीक है। अब ये हमारी एक फ्लोटिंग डेटा टाइप वाली वैल्यू है, तो इसने फ्लोटिंग वैल्यू स्टोर किया है, ठीक। देखिए तीसरा वेरिएबल की बात करती है वी ए आर थ्री, इसका कैरेक्टर डेटा, इसका डेटा टाइप है कैर, मतलब ये कैरेक्टर टाइप वैल्यू अपने अंदर स्टोर करेगी। ये हमारी चौ-, चौथी वेरिएबल है जिसका डेटा टाइप है स्ट्रिंग, मतलब ये कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर वाली वैल्यू स्टोर करेगी। और लास्ट वाला हमारे पास बुलियन, ठीक है। आइए प्रैक्टिस करके देख लेते हैं ताकि बेटर अंडरस्टैंडिंग होगा, ठीक है। ये हमारा मेन मेथड बन चुका है। अब इस मेन मेथड में सबसे पहला हम लोग इंटीजर वैल्यू, जैसे सबसे पहले मैं वेरिएबल वन लिखता हूँ और इसमें वैल्यू डाल देता हूँ फाइव, ठीक। फाइव छोड़िए, मैं इसमें वैल्यू डालता हूँ वन हंड्रेड टू, ठीक। तो इसकी वैल्यू क्या है? ये जो वैल्यू है वो इंटीजर डेटा टाइप है, सॉरी इंटीजर वैल्यू है। तो इंटीजर वैल्यू स्टोर कराने के लिए हमारी जो वेरिएबल का डेटा टाइप होना चाहिए वो क्या होना चाहिए? इंट होना चाहिए, ठीक। ये बात सही। देखिए अब यहाँ से एरर हट गया, हट गया ना। अच्छा अभी मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं लिखता हूँ वन पॉइंट टू। देखिए अब ये क्या बोला, एरर आने लगा ना। क्यों? क्योंकि वेरिएबल का डेटा टाइप है इंट और उसमें वैल्यू कैसे मैंने डाली है वन पॉइंट टू, एक फ्रैक्शनल वैल्यू, एक डेसिमल वैल्यू डाली है, इसलिए यहाँ पे एरर आने लगा। ये बात समझ में आ गई, ठीक। अभी देखिए जैसे मैं इसको फ्लोट कर दूंगा और यहाँ पे आखिरी में एफ लगा दूंगा, अभी देखिए एरर वहाँ से चला चुका, चला जा चुका है एरर, ठीक। क्यों? क्योंकि अब मेरा जो वेरिएबल है उसमें जो वैल्यू स्टोर है वो फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू है, ठीक। और उसके अकॉर्डिंग ही जो वेरिएबल का डेटा टाइप है वो भी एकदम करेक्ट है, ठीक। अब कोई एरर नहीं आ रहा है, ठीक। अब मैं एक काम करता हूँ, अब देखिए इसमें मैं एक काम करता हूँ, ट्राई करता हूँ स्टोर करने की ये वैल्यू, ठीक। और इसको प्रिंट करा के देखता हूँ, देखते हैं क्या आता है हमारा वैल्यू। क्योंकि देखिए वेरिएबल वन का डेटा टाइप है फ्लोट और यहाँ पे मैंने स्टोर किया है ए वैल्यू। अब चलिए चेक करते हैं क्या आंसर आ रहा है हमारा।
देखिए ये नाइन नाइन्टी सेवन आ रहा है, ठीक। ये नाइन्टी सेवन क्या है, ये नाइन्टी सेवन स्मॉल ए की आस्काई वैल्यू है, ठीक है। हर एक वेरिएबल का कुछ ना कुछ एक इंटीजर कोड होता है, ठीक है, जो कि कंप्यूटर अपने अंदर याद करने के लिए उसको रखता है कि अगर मान लीजिए कि यूज़र ने इस इंटीजर कोड का रिलेटेड अल्फ़ाबेट लिखा तो मैं उस अल्फ़ाबेट को समझ जाऊंगा, ठीक। तो देखिए मैंने इसमें स्टोर करने को बोला था इससे स्पेशल कैरेक्टर ए, लेकिन इसने क्या स्टोर किया, उस स्पेशल कैरेक्टर की फ्लोटिंग पॉइंट वाली वैल्यू, ठीक है। ये पॉइंट वाली वैल्यू आप लोगों को दिख रही है ना, क्यों, क्योंकि यहाँ पे इसका फ्लोट डेटा टाइप है। अगर देखिए अब मैं इसको ना कैर कर देता हूँ, <coughs> सॉरी, अब मैं कैर कर देता हूँ, ठीक। तो अब कैर करने पे देखिए, अभी देखिएगा अब आउटपुट क्या आएगा, रुक जाइए गाइस, अभी देखिए, अब देखिए आउटपुट क्या आया, ए आया। क्यों इस बार क्यों 97 वाली वैल्यू स्टोर नहीं हुई, क्यों नहीं हुई, क्योंकि उस बार हमारी फ्लोटिंग पॉइंट वाली वैल्यू, सॉरी वेरिएबल जो था उसका डेटा टाइप फ्लोट था, लेकिन इस बार क्या है, वेरिएबल है जिसका डेटा टाइप कैरेक्टर है, मतलब कि वेरिएबल के अंदर कैरेक्टर वाली वैल्यू अब स्टोर होंगी, और मेरी यहाँ पे कैरेक्टर वाली वैल्यू ए है इसलिए वो स्टोर हो चुकी है, ठीक है। <coughs> अच्छा अब आप लोग के आ, अच्छा बुलियन वाला भी करके देख लेते हैं। अच्छा बुलियन वाला करने से पहले एक आप लोग के लिए होमवर्क है मेरा। आप लोग को क्या करना है, आप लोग को अपने आ, एक प्रोग्राम बनाना है जिसमें अपना नेम एक वेरिएबल के अंदर डालना है और उसको प्रिंट करके मुझे दिखाना है, ठीक है। सॉरी मुझे नहीं, आप लोग प्रैक्टिस करिएगा कि एक वेरिएबल बनाना है जिसके अंदर आपको अपना नेम डालना है, ठीक है, और उसको प्रिंट करके दिखाना है, ठीक है। और ये मैं बुलियन वाला करके देख लेते हैं हम लोग, बुलियन <coughs> वी आर वन, इसमें हम लोग डाल देते हैं ट्रू, ठीक। और ये हमारा, अब हम इसको प्रिंट करा के देख लेते हैं। तो यहाँ पे वैल्यू हमारी आ चुकी है ट्रू, ठीक। तो I hope so आप बच्चों आप लोग प्रैक्टिस करेंगे अपना ये वाला होमवर्क जिसमें आपको अपना नेम किसी वेरिएबल के अंदर स्टोर कराना है और then उसको प्रिंट कराना है, ठीक। अच्छा बाय the way ये जो चार्ट है हमारा वेरिएबल वाला, ये बहुत सॉरी डेटा टाइप वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। ये हमारा जो डेटा टाइप वाला जो चार्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है because इसमें सारे डेटा टाइप की देखिए साइज़ लिखी गई है। ये साइज़ के अकॉर्डिंग ही वेरिएबल स्पेस लेते हैं मेमोरी में, तो आप लोग इसको कहीं नोट डाउन करके मेमोराइज़ कर लीजिएगा, ठीक है। तब तक के लिए thank you, मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में।